अभी आप लोग देख रहे होंगे दुनिया भर में एक युद्ध चर्चा का विषय बना हुआ है, वो है रूस और ukraine के बीच जो युद्ध चल रहा है। और आप सभी के मन में एक सवाल आ रहा होगा कि जो NATO संगठन है इसने ukraine की मदद क्यों नहीं की है। आप सभी लोग देख रहे होंगे कि ukraine NATO की तरफ बड़ी उम्मीद से, मदद की उम्मीद से देख रहा था, लेकिन उसकी तरफ से कोई मदद नहीं की गई है। और भी हम लोग आगे चल के बात करेंगे इस टॉपिक पर, लेकिन सबसे पहले आप लोग map में भारत की स्थिति देख लीजिए, रूस की भी देख लीजिए और ukraine की देख लीजिए। देखिए ये हमारी प्यारी पृथ्वी है और इसमें आप देखेंगे तो एशिया में ये हमारा प्यारा भारत है। पड़ोसियों की देखें तो श्रीलंका हो गया हमारा पड़ोसी, बांग्लादेश हो गया, म्यांमार हो गया, भूटान, नेपाल, ऊपर चाइना है, पाकिस्तान है, अफगानिस्तान है। एशिया में ही आप देखेंगे तो रूस आपको देखने को मिल जाएगा, लेकिन याद रखिए रूस का कुछ भाग यूरोप में भी पड़ता है और यही आप लोगों को ukraine देखने को मिल जाएगा। और याद रखिए पहले ukraine सोवियत संघ का हिस्सा हुआ करता था, लेकिन आप देखते होंगे कि उन्नीस सौ इक्यानवे में सोवियत संघ का विघटन हो गया था, समझ रहे हैं आप लोग। और एक बात और याद रखिए, जब भी कोई युद्ध होता है तो दुनिया भर को इसका नुकसान उठाना पड़ता है। आप देखिए कि भारत की भारत को भारत की अपनी चिंताएं बनी हुई हैं। जो हम लोग कच्चा तेल आयात करते हैं उसके रेट आप लोग देख रहे हैं कि बढ़ रहे हैं और कुछ दिनों में इस युद्ध का इफेक्ट आप लोगों को अपने मार्केट में भी देखने को मिल जाएगा, जब आप पेट्रोल और डीजल महंगा होते हुए देखते हैं देखेंगे। और आप देखिए रक्षा के लिए हम लोग कई हथियार खरीदते हैं, आप देखिए उनमें देरी हो सकती है मिलने में। रूस से जो हम लोग हथियार खरीद रहे थे उसे मिलने में देरी हो सकती है। और पूरी भारत दुनिया में आप देखिए यही एक तरह से अनुमान, सभी शांति की बात कर रहे हैं और खासकर हमारा भारत तो शांति प्रिय देश रहा है। महात्मा बौद्ध, महावीर जैन, महात्मा गांधी जैसे देशों का दे, लोगों का देश है। वैसे रूस और ukraine का युद्ध उस मुकाम पर पहुंच चुका है जहां हम लोग शांति की उम्मीद नहीं कर सकते हैं। शांति की उम्मीद करना एक तरह से निरर्थक लगने लगा है। एक बार फिर युद्ध की आग में इंसानियत को झोंकने की पुरजोर कोशिश चल रही है। आप देखिए कि आम लोग भी इस तरह के युद्ध में मारे जाते हैं। आपने देखा होगा कि हमारे भारतीय छात्र रह रहे थे, उनमें दो छात्रों की डेथ आप देखिए हो चुकी है। कौन सही है कौन गलत है, रूस सही है या आप देखिए ukraine सही है, या ukraine गलत है या रूस गलत है, ये बात और है। लेकिन एक बात तो तय है ए कि एक ऐसी जंग का आगाज हो चुका है जिसकी चिंगारी से पूरी दुनिया में आग लग सकती है। और कई विद्वानों से अगर आप लोग बात करेंगे तो उनका ऐसा मानना है कि ये थर्ड वर्ल्ड वार की वो के संकेत दे रहा है और ये युद्ध तीसरे विश्व युद्ध का रूप ले सकता है और यही चिंता का कारण बना हुआ है। इसका अंदाजा भी काफी पहले हो चुका था कि इस तरह का युद्ध होने वाला है, लेकिन आप सभी जानते हैं कि इस युद्ध को रोका नहीं जा सका। और इस दौरान NATO काफी चर्चा में आ चुका है और जिसे लेकर रूस तो काफी चिढ़ रहा है, लेकिन ukraine को इससे बहुत मदद की उम्मीद थी, लेकिन आप देखिए कि कोई उम्मीद नहीं मिली है। सबसे पहले अगर हम लोग NATO के इतिहास की बात करें तो दरअसल ये बात है द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान की। द्वितीय विश्व युद्ध के बाद सोवियत संघ और अमेरिका दो सबसे बड़े ताकत बनकर उभरे, जो दुनिया दुनिया भर पर अपना दबदबा कायम करना चाहते थे। दो शक्तियां हुआ करती थी द्वितीय विश्व युद्ध के बाद, एक तो आप देखते थे सोवियत संघ, दूसरा अमेरिका। और आप देखिए कि उन्नीस सौ पैंतालीस से लेकर उन्नीस सौ इक्यानवे तक दो शक्तियां बनी रही। यूरोप में सोवियत संघ के प्रसार को रोकने के लिए यूरोपीय देशों और अमेरिका ने मिलकर एक सैन्य गठबंधन बनाया, जिसे आप लोग NATO के नाम से जानते हैं। और अगर आपके NATO के पूरे नाम की बात करें कि NATO का पूरा नाम क्या है, तो नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन। और इस तरह के संगठनों से अगर आप लोग किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे होंगे तो उनमें क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। और आप लोग जब भी किसी एग्जाम की तैयारी करते हैं तो उसके पुराने क्वेश्चंस पेपर कम से कम पाँच से छः साल पुराने देख लिया करिएगा, ठीक है। तो आप लोगों को मालूम चल जाएगा कि इस तरह के संगठन आपके लिए कितने महत्वपूर्ण हो जाते हैं। इसकी स्थापना की बात करें तो चार अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को इसकी स्थापना हो गई थी। इसका हेडक्वार्टर बेल बेल्जियम के ब्रसेल्स में आपको देखने को मिलेगा। इसके स्थापना के समय अमेरिका समेत बारह देश इसके सदस्य थे। जब इसकी स्थापना की गई उस समय आप देखिए अमेरिका समेत बारह देश इसमें शामिल थे। अगर हम लोग मौजूदा वक्त में बात करें तो तीस सदस्य हो चुके हैं। कितने? तीस सदस्य हो चुके हैं, जिनमें आप देखेंगे अट्ठाईस तो यूरोपीय हैं, दो उत्तरी अमेरिकी देश हैं। और इस संगठन की सबसे बड़ी जिम्मेदारी है कि NATO देशों और उसकी आबादी की रक्षा करना। इसके जो भी देश इसमें शामिल हुए हैं उसमें जो आबादी रह रही है उन देशों की रक्षा करना इस संगठन का मेन उद्देश्य है, जिम्मेदारी है। और इसने अपना एक चार्टर यानी कि नियमावली बना रखी है और जिसके मुताबिक ये ऑपरेट होता है, ऑपरेट करता है। NATO से निपटने के लिए सोवियत संघ ने चौदह मई उन्नीस सौ पचपन को एक वार्सा ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन यानी कि डब्ल्यू टी ओ यानी कि वार्सा पैक्ट किया था। वार्सा पैक्ट सोवियत संघ समेत आठ देशों के बीच हुआ था, लेकिन सोवियत संघ के विघटन के बाद यानी कि उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद एक जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे को वार्सा पैक्ट का मतलब ही खत्म हो गया। जब सोवियत संघ का विघटन हो गया तो इस पैक्ट का भी कोई मतलब नहीं रहा। अब समस्या है कि NATO का अस्तित्व अभी भी बना हुआ है और जो रूस के लिए एक सिरदर्द भी बना हुआ है। और गौरत गौरतलब है कि ukraine भी इसी NATO में शामिल होना चाहता है। अब आप लोग कहेंगे कि पहले भी तो ukraine पर आप देखिए रूस हमला बोल सकता था, ये युद्ध पहले भी हो सकता था, अभी क्यों हो रहा है? तो अभी आप देखिए कि NATO में शामिल होने के लिए ukraine ने अपनी प्रोसेस में एक तरह से आप सोचिए कि बढ़ोतरी कर दी थी। उस प्रोसेस में शामिल होने के लिए उसने तेजी कर दी थी अपने प्रोसेस में। और आप देखिए कि कोई भी देश होता, और आप लोग अगर रूस के पक्ष में अगर कोई पॉइंट लिखना चाहें तो आप देखिए कि अगर NATO की सेनाएं यहां तक आ जाती हैं, अमेरिका का आप देखिए कि यहां तक पहुंच हो जाती है, तो रूस के लिए रक्षा की दृष्टि से एक खतरा उत्पन्न हो रहा है। और इसीलिए आप देखिए कि रूस ukraine पर अपने एक तरह से समर्थन में लाने के लिए युद्ध छेड़े हुए है। वो चाहता है कि हमारे समर्थन की कोई सरकार ukraine में रहे, समझ रहे हैं आप लोग। और इसका जबकि रूस लंबे समय से NATO के साथ ukraine की बढ़ती नजदीकियों का विरोध करता रहा है और कई बार ukraine को चेतावनी भी देता रहा है। ukraine की सीमा एक तरफ से रूस के साथ, दूसरी तरफ यूरोपीय संघ के साथ लगती है। अब अगर ukraine NATO में शामिल होता है तो NATO की उपस्थिति एकदम रूस के दरवाजे तक हो जाएगी, और जिसे रूस अपनी सुरक्षा के लिहाज से कतई उचित नहीं मानता है। और सबसे बड़ा कारण आप लोग देखेंगे यही है। इस पूरे परिदृश्य में अगर अमेरिका समेत कई यूरोपीय देशों ने ukraine की मदद का वादा किया, और आखिर सवाल यह उठता है कि जब सब लोग ukraine के साथ खड़े हैं तो NATO के रूस के खिलाफ कार्रवाई क्यों नहीं कर रहा है? दरअसल NATO चार्टर के आर्टिकल अगर पांच को अगर अनुच्छेद पांच को अगर आप लोग पढ़ेंगे तो ये क्या कहता है? ये कहता है कि ये संगठन अपने सदस्यों की सामूहिक रक्षा में यकीन करता है। इसका मतलब यह है कि इसके किसी भी सदस्य देश के खिलाफ बाहरी हमले को सभी सहयोगियों के खिलाफ हमला माना जाएगा और इसका सभी NATO देश मिलकर मुकाबला करेंगे। मान लीजिए आप लोग किसी गांव में रहते हैं, आप तीस लोग मिलकर एक संगठन बनाते हैं और तीस सभी दोस्त ये बना ये नियम बना लेते हैं कि अगर किसी एक दोस्त पर कोई बाहरी लोग अगर आक्रमण करता है, कोई लड़ाई करता है, तो वो लड़ाई तीसों लोग तीसों दोस्तों की मानी जाएगी और उस लड़ाई से निपटने के लिए तीसों दोस्त तीस आपके जो दोस्त हैं वो मुकाबला करेंगे। समझ रहे हैं आप लोग? तो NATO का भी यही एक तरह से आर्टिकल पांच कहता है। लेकिन आधिकारिक तौर पर ukraine अभी भी NATO का सदस्य नहीं बन पाया है। और सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही है, याद रखिएगा, कि NATO इसलिए भी मदद नहीं कर पा रहा है क्योंकि ukraine अभी तक कानून कानूनी तौर पर NATO में शामिल नहीं हो सका, मेंबर नहीं बन पाया है, ठीक है। और इसलिए NATO ukraine की मदद के लिए आगे नहीं आ पा रहा है। अगर रूस ने ukraine के पड़ोसी देशों जो कि NATO के सदस्य हैं उन पर कोई कार्रवाई की तो NATO एक्शन ले सकता है। और इसीलिए आप देखिए कि रूस भी बड़े फूंक फूंक कर कदम रख रहा है। तो ये आप लोगों को समझ में आ गया होगा। और सबसे बड़ा कारण यही है कि NATO रूस के ukraine की मदद नहीं कर पा रहा है। और भारत भी आप देखिए कि एक न्यूट्रल होकर देख रहा है, वो ना तो रूस की तरफ जाना है ना ही ukraine की तरफ जा पा रहा है। और एक बात और है, देखिए एक तरह से रूस बड़ा वफादार दोस्त रहा है भारत का। आप देखिए खाद्यान्न की जब हमारे ऊपर आपूर्ति खाद्यान्न संकट था तब हमारी खाद्यान्न के रूप में एक तरह से रूस ने मदद की हुई थी। उन्नीस सौ इकहत्तर का युद्ध देख लीजिए, भारत पाकिस्तान के बीच जो हुआ था, उस समय पाकिस्तान की तरफ आप देखिए अमेरिका था और हमारी तरफ रूस खुलकर खड़ा हुआ था। आप देखिए कि जब अभी जम्मू कश्मीर का मामला उठा तो आपने देखा होगा कि अमेरिका उस पर एक तरह से कुछ और बात कर रहा था, लेकिन रूस ने हमारा सपोर्ट किया था। तो इसलिए रूस वफादार है। और अगर हम लोग ukraine का पक्ष लेते हैं तो आप देखिए कि रूस का झुकाव पाकिस्तान और चाइना की तरफ हो सकता है, जो हमारे लिए चिंता का विषय बन सकता है। इसीलिए हम लोग ना तो रूस की तरफ जा रहे हैं और ना ही ukraine की तरफ जा रहे हैं। लेकिन इनडायरेक्ट हम लोग देखेंगे कि हम लोग कहीं वोटिंग नहीं कर रहे हैं, मतदान में हिस्सा नहीं ले रहे हैं, इसलिए इसका फायदा रूस को मिल जाता है। लेकिन हम लोग खुलकर रूस के सामने रूस के साथ इसलिए नहीं आ सकते हैं क्योंकि आप देखिए कि हमारे पड़ोसी भी कम नहीं है। एक तरफ आप देखिए पाकिस्तान, दूसरी तरफ आप देखिए चाइना। अगर हमारे ऊपर इस तरह का कोई हालात बनता है तो दुनिया के सभी देशों की जरूरत, सपोर्ट की जरूरत हमें भी पड़ सकती है। और इसलिए आप देखिए हम लोग शांति की बात करते हैं, ठीक है। आप लोग एंजॉय करते रहिए। कोई और सवाल हो तो बताइएगा। और इस टॉपिक से आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस आने की संभावना जरूर बढ़ जाती है, पूछे जा सकते हैं, ठीक है।